हेलो दोस्तों, welcome back to Cumin Curry. आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही सिंपल सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि है सोया बड़ी और आलू की सब्ज़ी। और बहुत ही आसानी से कोई भी बना सकता है इसे घर पे, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो कप के जितना सोया बड़ी को थोड़ा से गुनगुने पानी में भिगो के रख दिया 20 से 25 मिनट के लिए। ये एकदम अच्छे से फूल जाएगी। फिर इसके बाद इसे हम इसमें से पानी दबा के निकाल लेंगे और इसे अलग रख लेंगे। मैं करीबन चार से पाँच लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ। अगर आपको कम ज़्यादा बनाना है तो अपने हिसाब से आप क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं। मुझे सोया बड़ी अपनी सब्ज़ी में ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैंने थोड़ी सी ज़्यादा डाली है। बाकी आप एक कप भी डालेंगे तो भी सब्ज़ी अच्छी बन जाएगी। यहाँ पे मसाले के लिए मैंने बहुत ही बेसिक सी चीज़ें ली हैं। चार से पाँच ये प्याज है। प्याज छोटे आकार के थे इसलिए मुझे चार लगे, अगर मध्यम आकार के हैं दो से तीन भी लग सकते हैं। मुट्ठी भर लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में चार हरी मिर्ची। इसको डाल के मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लिया। अब एक कढ़ाई में दो चम्मच के जितना यहाँ पे मैं तेल ले रही हूँ। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, मैंने नॉर्मल रिफाइंड ऑयल लिया है। आप सरसों के तेल में भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए, जो हमने सोया बड़ी छान के रखी थी जिसका पानी हटा के रखा था, इसे हल्का सा भूनना है ताकि एक हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए ऊपर। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा इसे हम सौटे करके निकाल लेंगे। नॉर्मली जो ढाबे वगैरह पे आपको ये सब्ज़ी मिलती है, इसको पूरा का पूरा डीप फ्राई किया जाता है, लेकिन हम घर पे बना रहे हैं तो थोड़ा सा हेल्दी तरीके से बनाएंगे। कम तेल में इसे इस तरीके से भून के हम निकाल लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए थोड़ा सा तेज़ आंच पे इसे भूनें। जब इस तरीके से हल्का हल्का लाल रंग आ जाए, इसे निकाल लें। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, ये अच्छे से भुन चुका है। इसे हम निकाल लेंगे। कढ़ाई साफ़ करके मैंने वापस से थोड़ा सा तेल लिया, दो चम्मच के ही जितना। इसमें दो मध्यम आकार के आलू हैं जिसे मैंने चार भागों में कट करके रखा है। कच्चे आलू थे, आप उबले आलू भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस सब्ज़ी के साथ कच्चे आलू ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आलू को थोड़ा सा लाल होने तक हमें भूनना है। आलू को अच्छे से भुने, इससे अच्छा सा सोंधा बना जाते हैं हमारी सब्ज़ी में। बहुत ही बेसिक तरीके से ये सब्ज़ी बनती है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपके घर पे मेहमान वगैरह आ रहे हैं तो भी आप ये सब्ज़ी बना के रख सकते हैं। जैसे पनीर वगैरह की तो सब्ज़ी हमेशा ही बनती है, लेकिन जब इस तरीके से आप आलू और सोया बड़ी बनाएंगे तो हर कोई तारीफ़ करेगा। आप एक बार तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। जब आलू इस तरीके से लाल हो जाए, इसे भी हम निकाल लेंगे।
अब उसी तेल में, बचे हुए तेल में आधा छोटा चम्मच के जितना ज़ीरे का तड़का दे दिया और मैंने एक तेज पत्ता डाल दिया। इसी के साथ एक मध्यम आकार की प्याज है जिसको रफली काट के मैंने इसका तड़का दे दिया। प्याज को मैंने बहुत बारीक नहीं काटा है, बहुत ही रफली काटा है, आप देख सकते हैं। तो थोड़े से चंक्स उसके होने चाहिए। प्याज को थोड़ा सा लाल होने तक भून लेंगे। तेज़ पत्ते का फ्लेवर आ चुका है तो तेज़ पत्ता हम निकाल लेंगे क्योंकि हमें मसाले भूनने में थोड़ी सी दिक्कत होगी अगर तेज़ पत्ता होगा तो तेल में उसका फ्लेवर आ चुका है, मैं इसे निकाल के अलग कर दूँगी। थोड़ा सा हींग डालेंगे, एक चौथाई टीस्पून के जितना, यानी कि एक चौथाई छोटा चम्मच के जितना। तो यहाँ पे मैं तेज़ पत्ता निकाल दे रही हूँ, जितना फ्लेवर है आ चुका है हमारे तेल में। ये देखिए प्याज हल्की सी ब्राउन हो चुकी है, बस इतना ही भूनना है। अब इसमें जाएगा जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा था, ये हमने डाल दिया। इसमें प्याज है, लहसुन है, हरी मिर्ची है, अदरक है, मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया कि कितनी मात्रा में आपको लेके पीसना है। ये पेस्ट बहुत ज़्यादा बारीक हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, थोड़ा सा दरदरा टेक्सचर भी होगा ना तो भी आपकी ये सब्ज़ी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब आपको बहुत अच्छे से भूनना है, भूनना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो धीमी आंच पे आपको इसे करीबन 10 मिनट के लिए भूनना है। फिर इसके बाद इसमें हम टमाटर डालेंगे और उसे भी हम बहुत ही धीमी आंच पे अच्छे से भूनेंगे। जितने अच्छे से आप अपने मसाले भूनोगे उतनी ज़्यादा टेस्टी आपकी ये सब्ज़ी बनेगी और उतना अच्छा कलर भी आएगा। थोड़ा सा लाल मिर्च, ये नॉर्मल रेड चिली पाउडर है, आप चाहे तो कश्मीरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आधा छोटा चम्मच के जितना लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच के ही जितना हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच के जितना ज़ीरा पाउडर और साथ में एक चम्मच के जितना धनिया पाउडर यूज़ किया है। आधा छोटा चम्मच के जितना मैंने ज़ीरा पाउडर के बाद गरम मसाला भी डाला था। बेसिक मसाले डाल के आपको अच्छे से इसे भून लेना है। अगर आपके मसाले तली में लग रहे हैं तो थोड़ा सा आप पानी डाल के उसे एडजस्ट कर सकते हैं, आपके मसाले बिल्कुल भी नहीं लगेंगे कढ़ाई में। मैंने थोड़ा सा पानी डाला था, आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ये सूख चुका है। तो मैंने करीबन चार से पाँच टेबल स्पून के जितना इसमें पानी डाल के इसे अच्छे से भूना था। ये देखिए मसाले तेल छोड़ने लगे हैं। तो ये मसाला तो अच्छे से भुन चुका है, मुझे भूनने में सात से दस मिनट लगे थे। अब इसमें हम डाल देंगे तीन मध्यम आकार के टमाटर की मैंने प्यूरे बना ली थी, मिक्सी में डाल के चला लिया था। आप चाहे तो उसे कद्दूकस कर सकते हैं या फिर बारीक टुकड़े में काट भी सकते हैं, इससे ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आता है। अगर आप ऐसे ही नॉर्मली चंक्स में कट करके डाल दोगे टमाटर तो कभी-कभी होता है सब्ज़ी के रसे के ऊपर उसका जो छिलका होता है वो दिख रहा होता है, जो कि देखने में नहीं अच्छा लगता। अगर आप प्यूरे बना के डालोगे, इस तरीके से पीस के डालोगे तो आपकी जो सब्ज़ी की तरी है वो बहुत ज़्यादा रिच लगती है, बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट लगती है।
अब इसे भी आपको धीमी आंच पे अच्छे से भूनना है। जैसे अभी जितनी क्वांटिटी है इसका ही आधा हो जाना चाहिए और कलर थोड़ा सा और ज़्यादा वाइब्रेंट हो जाएगा और ज़्यादा डार्क हो जाएगा। भुनने वाला काम सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस सब्ज़ी में या किसी भी सब्ज़ी में। मसाले आपको बहुत अच्छे से भूनने हैं। यहाँ पे मैं एक चम्मच के जितना एक कसूरी मेथी है, हाथ से क्रश करके मैंने इसे डाल दिया। एकदम ढाबे वाला टेस्ट लाने के लिए कसूरी मेथी ऐड करना ज़रूरी है, इससे बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट आता है आपकी सब्ज़ी का। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है, घर पे फ्रेश मेथी है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन कसूरी मेथी से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, तो भी आपकी सब्ज़ी अच्छी बनेगी, लेकिन एक जो डिस्टिंक्ट फ्लेवर होता है सब्ज़ी का वो कसूरी मेथी के साथ ही आता है। ये देखिए टमाटर भी अच्छे से पक चुका है और काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। ये पहले से आधा हो चुका है, मैंने इसको काफ़ी देर तक भुना था, दस मिनट के लिए और भुना था धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए, तो हमारे सारे मसाले टमाटर अच्छे से पक चुका है। मसाला एकदम अच्छे से छोड़ रहा है कढ़ाई, तो इट मीन्स हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। बस इसी पॉइंट पे आपको भुना हुआ सोया बड़ी डाल देना है और इसी के साथ जो हमने फ्राई करके आलू रखे थे वो भी डाल देंगे। एक बार मसाले के साथ अच्छे से मिला लें। ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है chapati के साथ, Naan के साथ, किसी भी तरीके के paratha या पूड़ी के साथ, चावल के साथ भी अच्छी लगती है। तो आप एक बार तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको सूखा बनाना है तो आप इसी पॉइंट पे नमक ऐड करके इसे ढक के धीमी आंच पे पका सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी सारी चीज़ें पहले से बहुत अच्छे से पकी हुई हैं तो ज़्यादा देर नहीं लगेगी, दस मिनट में आपकी सब्ज़ी हो जाएगी। लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें तरी लगा रही हूँ, यानी कि थोड़ा सा लटपटा बना रही हूँ, जैसे कि आपको बाहर मिलता है ढाबे वगैरह पे। तो यहाँ पे मैंने करीबन एक ग्लास के जितना पानी ऐड कर दिया। अगर कप के मेजरमेंट में बताऊँ तो जहाँ तक है डेढ़ कप के जितना आपको इसमें पानी ऐड करना है, या फिर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, जितनी भी गाढ़ी पतली सब्ज़ी आपको अच्छी लगती हो। आप देख सकते हैं सब्ज़ी अभी से देखने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है और इसका टमाटर की वजह से कलर भी बहुत अच्छा आया। मैंने कश्मीरी मिर्च नहीं ऐड किया था क्योंकि मेरे पास अभी नहीं थी, अगर आपके पास है तो आप ऐड कर सकते हैं और ज़्यादा अच्छा कलर आएगा। नमक ऐड कर दिया मैंने स्वादानुसार, अच्छे से मिला दे। एकदम धीमी आंच पे आपको सात से दस मिनट के लिए सब्ज़ी और पकानी है। इसे मैंने ढक दिया एक प्लेट से। दस मिनट के बाद मैं आपको सब्ज़ी दिखा दे रही हूँ, अच्छे से पक चुकी है।
मुझे थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी पसंद थी तो मैंने इसलिए पानी कम ऐड किया। अगर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा इसको रसा लगाना है तो आप पानी थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। बस गैस की फ्लेम मैंने कर दी है बंद। इसमें अब हम डालेंगे खूब ढेर सारे धनिया पत्ते फ्रेश। इसे ज़रूर ऐड करें, इससे सब्ज़ी का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसे गर्मा गर्म सर्व करें chapati के साथ, रो किसी भी तरीके के Naan के साथ या फिर चावल के साथ। ये सब्ज़ी बहुत अच्छी जाती है उसके साथ। तो दोस्तों आई होप आप सभी को आज का वीडियो, आज की ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही में अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी यहाँ से दबा दीजिएगा ताकि फर्दर नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। मैं मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and enjoy this recipe.